मेश आज का दिन आनंद प्रद रहेगा ऐसा गणेश जी कहते हैं अगर लक्षमी जी की कृपा हुई तो आर्थिक योजनाएं सफल होंगी आपके क्षेत्र के बाहर के लोगों के साथ भी संचार अधिक रहेगा शारीरिक स्वस्तता और मानसिक प्रफलता बनी रहेगी प्रिशब वैचारिक स्तर पर विशालता और बाड़ी की मधुरता से अन्य लोगों को प्रभावित कर पाएंगे बैठक या चर्चा विचारना वे आपको सफलता मिलेगी अभ्यास में प्रोची बढ़ेगी मिथुन आपका मन अनिर्णायक स्थिती में रहेगा ऐसा गडेश जी कहते हैं बहुत धिक चर्चा का प्रसंग उपस्तित होगा लेकिन बाद विवात को टालिएगा सवजनों या इसनेही जनों के साथ तनाव का प्रसंग उपस्तित होगा प्रवास आज ना करीगा कर्क आज भाईयों से लाव होगा ऐसा गडेश जी कहते हैं आज आपको हर कार में सफलता प्राप्थ होगी, प्रतिस्पर्धी पर भिजे प्राप्थ होगी, भाग्य में व्रथी होने के प्रसंग उपस्थे दोंगे, सामाजिक बार्थिक रूप से सम्मान प्राप्थ होगा. सिंग, विभिन योजनाओं के विशे में अधिक विचार आपको दुविधा मिलाकर खड़ा कर देंगे फिर भी परिवारजनों के साथ अच्छा बाता वरण प्राप्त कोने से आपकी प्रसन्नता में व्रत्थी होगी ऐसा गडेश जी कहते हैं, निर्धारित कार में अपेक शाकरत कम सफलता प्राप्त होगी आज का दिन मध्यम रहेगा गन्या, आज का दिन बहुत अच्छी तरह से पीतेगा ऐसा गडेश जी कहते हैं, शारीरिक एवं मानसिक रूप से स्वस्थ और प्रसन रहेगे लक्ष्मी देवी की कृपा आप पर बनी रहेगी, मित्रों और इस नही जनों के साथ आनंद दाई भेट होगी, प्रवास भी आनंद प्रद रहेगा तुला, क्रोध पर सय्यम रखेगा, परिवार जनों के साथ किसी बात पर विवाद होने की संभावना है ओड के चहरी के कार में ध्यान रखेगा, आपकी मानहानी ना हो, इसका ध्यान रखेगा रिश्य, आज का दिन आपके लिए लाबदाई और शुबपन प्राप्त करने वाला सित्थ होगा विवाहोत्सुकों के लिए विवाह का योग है, व्यवसाईक ख्षेत्र में भी विशेश लाब होगा धन, गडेश जी कहते हैं कि आज का दिन आपके लिए शुब है, हर एक कारित सफलता पूर्वक संपन होगा आनंद प्रमोद के साथ दिन भी देगा, उच्च बदात कायों से लाब होगा पदोनती के योग है, वम्मान सम्मान भी बढ़ेगा मगर आज का आपका दिन मध्यम फलदाई रहेगा ऐसा गड़ेश जी को प्रतीत होता है, परंतु बहुत धित कारे करने के लिए आज का दिन शुब है इसके लिए आप योजना भी बना सकेगे, शरीर में हलकी ठकान रहेगी कुम, गड़ेश जी आज आपको निश्वेधात्मक कारे तथा नकारात्मक विचारों से दूर रहने की सूचना देते हैं रोध अधिक मात्रा में ना हो जाए, इसका सैयम रखेगा इसी भी प्रकार के अनैतिक कृत्यों से दूर रहने की गड़ेश जी आपको सलाह देते हैं मी, गड़ेश जी कहते हैं कि आज के दिन मनुरंजन और आनंद प्रहोद में आप डूबे रहेंगे कलाकार, लेखक आदि हो अपनी प्रतिभा प्रकट करने का औसर मिलेगा कि आपको सलाह दोगे का और आनंद प्रकट करने का और आनंद प्रकार का और रहेंगे